दोस्तों, महाराष्ट्र चुनाव का शंखनाद हो चुका है। 20 नवंबर को महाराष्ट्र की 288 सीटों पर वोट डाले जाएंगे। चाहे बात महाविकास अघाड़ी की कर लीजिए या महायुति की कर लीजिए, हर तरफ लगभग लगभग सीट शेयरिंग हो गई है, कौन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा। बात अगर महायुति की करूं तो 150 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी और फिलहाल 58 सीटों पर अजीत पवार चुनाव लड़ेंगे। लेकिन दोस्तों, अजीत पवार को एक बड़ा झटका लग गया है। 5 बार के विधायक राजेंद्र शिंगणे ने अजीत पवार की पार्टी को अलविदा कह दिया है। जी हां दोस्तों, राजेंद्र शिंगणे एक बड़े नेता हैं और राजेंद्र शिंगणे ने इस्तीफा दे दिया है अजीत पवार की पार्टी से। ये सिंदखेड़ राजा से विधायक हैं, लेकिन इन्होंने इस्तीफा देकर शरद पवार और एनसीपी शरद गुट के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल, पूर्व डिप्टी सीएम विजय सिंह मोहिते पाटिल, पूर्व मंत्री हर्षवर्धन पाटिल, इन तमाम नेताओं की मौजूदगी में एनसीपी शरद पवार का दामन थाम लिया है। राजेंद्र शिंगणे 5 बार के विधायक थे, अजीत पवार के साथ 90 के दशक से थे। 1995 से ये अजीत पवार के साथ साये की तरह चलते थे। लेकिन आप देखिए दोस्तों, किस तरह से यह रिश्ता टूट गया है। राजेंद्र शिंगणे ने अजीत पवार का साथ छोड़ दिया है। तमाम नेता ऐसे हैं जो लगातार अजीत पवार का साथ छोड़ते जा रहे हैं, क्योंकि अजीत पवार की पार्टी के नेताओं को ऐसा लगता है कि अजीत पवार को महायुति में शामिल नहीं होना चाहिए था, इस अलायंस में नहीं होना चाहिए था। लेकिन अजीत पवार की तमाम सियासी मजबूरियां रहीं, उस वक्त वो अपनी पार्टी को तोड़कर महायुति के साथ आ गए, उप मुख्यमंत्री बन गए। लेकिन दोस्तों, जिस तरह से अजीत पवार 80 सीटें मांग रहे थे कि 80 सीटें उनको लड़ने के लिए दी जाएं, पार्टी ने उनकी नहीं सुनी, बीजेपी ने उनको 58 सीटों पर समेट दिया दोस्तों। मतलब 60 सीटें भी अजीत पवार को लड़ने के लिए नहीं मिली। अजीत पवार जबकि शिंदे से ज्यादा मजबूत स्थिति में थे, शिंदे से ज्यादा विधायक उनके पास थे, शिंदे से ज्यादा बड़ी बगावत करके आए थे, लेकिन इसके बावजूद अजीत पवार को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया गया। अब अजीत पवार के सामने चुनौतियां ये हैं कि वो आखिर इन 58 सीटों पर अपने प्रत्याशियों को कैसे जिताएंगे, क्योंकि उनकी पार्टी के तमाम नेता नाराज होकर उनका साथ छोड़ रहे हैं। कुछ दिनों पहले भी कुछ बड़े नेताओं ने पार्टी छोड़ी थी। पुणे में एक साथ 600 नेताओं ने इस्तीफा दे दिया था। तमाम नेता उनसे नाराज हैं, लेकिन अजीत पवार अब क्या करें उनको खुद समझ में नहीं आ रहा। लेकिन दोस्तों, जब राजेंद्र शिंगणे जैसे कद के नेता जो 5 बार विधायक रहे, जब ऐसे नेता पार्टी का साथ छोड़ेंगे और वो भी चुनाव के ऐन मौके पर छोड़ेंगे, जब प्रचार बिल्कुल अपनी रफ्तार पर है, ऐसे वक्त में अजीत पवार का साथ छोड़ेंगे, तो ये एनसीपी अजीत गुट के लिए कहीं से भी अच्छी खबर नहीं है दोस्तों। अब अजीत पवार आज की तारीख में narendra modi, अमित शाह, एकनाथ शिंदे, इन तमाम नेताओं के सहारे हैं। अजीत पवार का जो महाराष्ट्र की राजनीति में राजनीतिक कद था, जो रसूख था, वो लगातार कम होता जा रहा है।
शरद पवार के साथ वो थे, शरद पवार उनके चाचा हैं, महाराष्ट्र के चार बार मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन अजीत पवार को ऐसा लगा कि शरद पवार से ज्यादा फायदा, ज्यादा सम्मान उनको महायुति में मिलेगा। और आज की तारीख में स्थिति यह है कि अजीत पवार को मन मुताबिक सीटें तक नहीं मिल रही, बड़े-बड़े नेता उनका साथ छोड़ करके जा रहे हैं। दूसरी ओर दोस्तों, अजीत पवार के एक बड़े करीबी हैं नवाब मलिक, मुंबई की अणुशक्ति नगर सीट से विधायक हैं। अब कहा यह जा रहा है कि देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार के बीच नवाब मलिक को लेकर झगड़ा बढ़ गया है, क्योंकि देवेंद्र फडणवीस ये संकेत दे रहे हैं कि वो व्यक्ति जिसके संबंध दाऊद से रहे हों उसको महायुति टिकट नहीं देगा। नवाब मलिक के ऊपर ऐसे आरोप थे, वो लंबे वक्त तक जेल में भी रहे, लेकिन नवाब मलिक ये चाहते हैं कि उनकी जगह इस बार उनकी बेटी सना मलिक वो चुनाव लड़े। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी इस बात को लेकर राजी नहीं है और अजीत पवार नवाब मलिक की बेटी को या नवाब मलिक को किसी भी कीमत पर चुनाव लड़ाना चाहते हैं, लेकिन देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार नवाब मलिक की वजह से ही दोस्तों इनके बीच में अक्सर झगड़ा हुआ है और चुनाव के मौके पर एक बार फिर ये झगड़ा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अगर नवाब मलिक की बेटी को टिकट ना मिला तो इस बात को माना जाएगा कि अजीत पवार झुक गए, और अगर अजीत पवार झुकते हैं तो नवाब मलिक जैसे नेता खामोश भी नहीं बैठेंगे, वो चुनाव तो उनको अपनी बेटी को लड़ाना ही लड़ाना है। यानी नवाब मलिक की वजह से भी अजीत पवार और देवेंद्र फडणवीस का झगड़ा बढ़ सकता है और दोनों नेताओं की जो नाराजगी है वो लगातार बढ़ रही है। फिलहाल अजीत पवार को बड़ा झटका लगा है। अब अजीत पवार कैसे अपनी पार्टी को संभालेंगे, कैसे खुद को मजबूत करेंगे, ये भी दोस्तों एक अहम सवाल है। फिलहाल इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही। इस खबर पर अपनी राय जरूर बताइएगा और महाराष्ट्र के चुनाव बेहद दिलचस्प हो रहे हैं दोस्तों, हमारी भी नज़र है, आप अपनी भी नज़र बना के रखिएगा।